कुछ याद उन्हें भी कर लो कुछ याद उन्हें भी कर लो देश आजादी की वर्जगाट मना रहा है 15 अगस के सबतावर पहले से ही चारों तरफ तिरंगा माहोल में ही देश भक्ती भर देता है लेकिन क्या हम अपने सेनानियों को या अपने शहीदों को जानते हैं अगर जानते हैं तो कितना जानते हैं ऐसे कई घुमनाम सिपाही थे जिसने स्वतंतरता की मशाल जलाई थी जिसका अनुसरण कर कई युवा बलिदानी की बलिवेदी पर चड़ गए लेकिन हम उन्हें जानते ही नहीं न्यूज जरा हटके लाया है उन्हीं गुमनाम सेनानियों की कहानी अपने सिरीज जरा याद करो कुर्बानी में इसी सिरीज में पिछली बार हमने आपको हमारे वीर सेनानी बटू के श्वर दत्य की कहानी सुनाई थी अगर आपने नहीं देखी है तो प्लीज उपर आ रहे लिंक पर क्लिक करें और देख सकते हैं या फिर अंत में आपको लिंक मिल जाएगा जहां आपको इस सिरीज इस उन्हें भी कर लो कुछ याद उन्हें भी कर लो ये कहानी उस वक्त की है जब हमारा देश अंग्रेजों के अधीन था वर्षों विदेशी आकरमनकारी और विदेशी बादशाहों की बादशाहत की वज़े से हम ये भूल बैठे थे कि गुलामी क्या होती है उस वक्त ऐसा लगने लगा था कि जैसे यही जीवन जीने की हमारी पद्धती है और यही हमारी नियती है जबकि हमारा एक गौरमेई वीरता का इतिहास रहा था लेकिन हमारे शासकों की ऑप करमनेता या फिर यह कहें कि हमारा एक जुटना रहना किसी न किसी विदेशी आकरमनकारीयों का गुलाम हमें बने रहना पढ़ रहा था जिसमें हमारे कुछ राजाओं की घर्दारी भी शामल थी लेकिन वक्त पदल रहा था अंग्रेज अपनी कोटलता के चरम पर पहुँच गए थे तो देश में स्वतंतरता की सुख भुगाहट शुरू हो चुकी थी जो धीरे धीरे आंदोलन का रूप ले चुकी थी तबी 11 जून 1897 जी हाँ 11 जून 1897 में उत्तर प्रदेश के साजहां कुर में भारतिय स्वतंतरता आंदोलन के क्रांतिकारी धारा के एक प्रमुख ने जम लिया था जिसकी मा उसे प्यार से राम तो कारती थी उनका नाम था राम प्रशाद बाद में उन्होंने अपने नाम के साथ बिस्मिल जोड लिया था और बिस्मिल के नाम से उन्होंने कई किताबें लिखी थी बिस्मिल उन्होंने अपना उपनाम चुना था इस उर्दू शब्द का शाबिकर थे आत्मिक रूप से आहग और वो हो गए राम प्रशाद बिस्मिल लेकिन एक बात यहां साती साथ साफ करता जाओंगा कि ये वो बिस्मिल नहीं थे जिन्होंने सर फरोशी की तमन्ना लिखी थी आगे वो भी बताओंगा कि वो बिस्मिल कौन थे और ये नजन कैसे राम प्रशाद बिस्मिल की ही होकर रह गई थी आयों कहें तो राम प्रशाद बिस्मिल की जुबाम अल गई थी राम प्रशाद ने जब लोकिमान गंगादर तिलक के पूरे लखनों शहर में शुभायातरा निकाली तो सभी नवयूकों का ध्यान उनकी दिड़ता की ओर गया और यही से राम प्रशाद बिस्मिल ने नवयूकों को स्वतंतरता के हवन कुंड में बलिदान देलिर के लिए उन्हें जोडने की शुरुआत की फिन उन्हें मात्रिवेधी के नाम से खुद का एक संगठन खड़ा कर लिया था इस संगठन की ओर से एक इश्टहार और एक प्रतिक्याँ पत्र भी प्रकाशित की गई दल के लिए धन एकद्र करने के उदेश से रामप्रशाद ने जो अब तक बिस्मिल के नाम से प्रिसिद्ध हो चुके थे कई खताब है लिपचिके इसके अलावा जून 1918 में दो तता सितंबर 1918 में एक एक कुल मिलाकर तीन डकेतियां भी डाली जिसे पुलिस सतर होकर इन यूटों की खोज में जगे जगे चापे डाल रही थी क्योंकि इन्हें धनी कठा करना था एक नमबर 1919 में में स्ट्रीट बी एस क्रिस ने मैनपुरी शडियंत्र में शामिल गिरफतार लोगों को सजा सुना रही थी जिनमें सबों पर ब्रिटिस सरकार के खिलाफ साजिश का रोग था लेकिन इन सब के बीच पूरे शडियंत्र का लीडर राम परशाद बिस्मिल पुलिस को चकमा देकर फराद था उस वक्त यह वावी फैली थी कि बिस्मिल पुलिस के हाथों मारा गया था जबकि पुलिस मुट भेर के दौरान यमुनावे छलाग लगा कर पानी के ही अंदर यंदर तहते हुए वो मीलों दूर आगे जाकर नदी के बाहर निकले और वो जगह जहां आजकर ग्रेटर अनौइडा आबाद हो चुका है दो बरस तक बिस्मिल भुमीगत रहे क्योंकि पुलिस उन्हें ढूंड रहे थी भुमीगत होते हुए भी अपनी रण दीती पर काम करते रहे वो लगातार अपनी आजादी के आंदोलन को भुमीगत होते हुए चला रहे थे अप्टुबर 1924 को हिंदुस्तान रिपब्लिकन असोशियेशन का गटन कर नौजवान को जोड़कर बिर्टिस सरकार के खिलाफ आंदोलन की फिर से तैयारी शुरू कर दी लेकिन दिक्कत फिर वही पैसो के आ रहे थी चोटी मोटी डकेतिया और बिस्मिल की किताब से इतने पैसे नहीं आ रहे थे कि बड़े बड़े हत्यार खरीदे जाए इसलिए इस बार काकोरी में एक ट्रेन से अंगरेजों के खजाने को लूटने की योजना तैयार की गई इस योजना नुसार दल के ही एक प्रमुक सदसे राजेंदरनात लाहेडी ने 9 अगस 1925 को लखनव जिले के काकोरी रेलवे स्टेशन से छुटी एट डाउन सहारनपुर लखनव पैसेंजर ट्रेन को चेन खीच कर रोका और क्रांती कारी राम परशाद बिस्मिल के नेत्रित में अश्वाग उल्ला खान चंजिकर आजाद वो च्छ अन्य सहीयोगियों की सहेता से समूची ट्रेन पर थावा बोलते हुए सरकारी खजाना लूटना गया बाद में अगरेजी सत्का उनकी पार्टी हिलुस्तां रिपब्लिकन असोसियेशन के कुल 40 क्रांती कारी पर बिट्रिस सरकार के विरुग सशष्त्र युद्ध छेड़ने सरकारी खजाना लूटने वो यात्रियों की हत्या करने का केस शुद कर दिया जिसमें राजेंद्रनात लाहिडी, रापजाद बिस्मिल, अस्वागुल्ला खान पता ठाकुर रोशन सिंग प्रमुकर थे पुलिस ने काकुरी कांड के संबन में जानकारी देने वो शेडियंत्र में शामिल किसी भी व्यक्ति को गिरफतार करवाने के लिए इनाम की सबी प्रमुकुस्थानों पर लगा दिये, जगा जगा इन लोगों के पोस्टस लग गया, 26 सितंबर 1925 की राथ में बिस्मिल के साथ समुचे हिंदुस्तान से चालिस से भी अधिक लोगों को गिरफतार कर दिया गया, बताया जाता है कि जब बिस्मिल गिरफतार हो गए थ तो उनके आजादी के मुहीम ठंडी न पड़ जाए और नौजवानों का मनुबल नीचे न आ जाए, नौजवानों का मनुबल न कर जाए, इसलिए रामपशाद बिस्मिल और उनके क्रांती कारी साथी को जब भी जेल से पुलिस की लॉरी में कोट मैस्टेट के सामने अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजवे कातल में है, एक से करता नहीं क्यों दूसरा कुछ बात चीद, देखता हूँ मैं, जिसे वो चुप तेरी महफिल में है, ऐ शहीदे मुलक मिल्लत, मैं तेरे उपर निसार, अब तेरी हिम्मत का चर्चा, गैर की महफिल में है, वक्त आने दे, वक्त आने दे बता देगे तुझे ऐ आसमान, हम अभी से क्या बताएं, क्या हमारे दिल में है, खैंच कर लाई है सब को कतल होने की उमीद, आशिकों का आज जमघट कूचे कातल में, आज भी वो वक्त याद करके शरीर में सिरहंची तोर आते हैं, गर्व से कंठा उचा हो जाता है, आ जाता है कि दस्मिल और साथियों की क्रांती कारी आवाज के साथ सड़क पर खड़ा हर नौजवान, उसमें सुर से सुर मिलाने लगता था, ये सरफरोशी की तमन्ना गाने लगता था, ये थी रामपरशाद बिस्मिल की हासियत, जो मु लिखी तो बिस्मिल नहीं है, लेकिन वो है बिस्मिल अजीमा अपादी, जो पटना के रहने वाले थे, लेकिन ये गजल जैसे रामपरशाद बिस्मिल की जुबां बेचा थी, जी हाँ, 16 दिसंबर 1927 को रामपरशाद बिस्मिल ने अपने आत्मकता का आखरी अध्यार अंतिन समय की जुबाने को पूर्ण करके जेल से इन्हें बाहर जच्वा दिया गया, और 18 दिसंबर 1927 को माता पिता से अंतिन मुलाकार दिया, और सोमबार जी हाँ, तारीक नोट कर लीजे, सोमबार 1927 को प्राता साल 6 बचकर 30 मिनट पर गोरख पुर्ण की जिला जेल में उधे फासिद देनी है, भारत मा का एक और सच्चा सपूत अपनी मा को गुलामी की बेडियों से आजाद करने के लिए अपना बलिदान देनी है, विस्मिल के बलिदान का समाचार सुनकर बंद रखा गया, शव को करीब देड़ लाग से भी जादा लोगों ने जुलूस निकाल कर पूरे शहर में घुमाते हुए, राप्ती नदी की किनारे राजगाट पर उनका अंतिन फल्सकार गया, राम पशाथ बिस्मिल के शहीद होने के बार, उनकी माने अपने पुत्र क अपने पुत्र के पर प्रसंद हो, दुखी नहीं, मैं श्री राम चन्र जैसा ही पुत्र चाहती थी, वैसा ही मेरा राम पुत्र बिस्मिल का बलिदान उस वक्त करांती कारियों को जग जोर कर रख दिया, क्योंकि उनके साहस प्रतिग्यां और उनकी मजबूत इक्षा शक् कायल सभी थे, उस वक्त पंजाब से प्रकाशित पत्रिका कीरती में भगत सिंग ने अपने चद्ना विद्ग्रोही के माध्यम से लिखा था, कि फासी पर ले जाते समय अपने आपने बड़े जोर से कहा, वंदे मातरम भारत माता की जय, और शान्ती से चलते हुए कहा, माल जग तक की तन में जान रगों में लहू रहे, तेरा ही जिक्र, तेरा ही जिक्र और तेरी जुस्त जू रहे, फासी के तक तक खड़े होकर आपने जोर से कहा, I wish the downfall of British Empire, और उसके बाद ये शेर आपने कहा, अब न अहले वलवले हैं और न अरमानों की भीड, एक मिट जान जी की हसरत अब दिले विस्मिल है, ये भगत सिंग के शब्द राम प्रशाद विस्मिल के लिए, फिरिश्वर के आगे प्रार्थना की एक मंदर पढ़ना शुरू किया, रसी खीची गई, राम प्रशाद जी फासिक पर लटक गए, ये थी कहानी हमारे वीर शहीद, राम याद करो, पुर्वाली में, आओ, आओ जुक कर सलाम करे उनको, जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है, खुश नसीब होता है वह खून, जो देश के काम आता है, ये पूरी कहानी, राम प्रशाद विस्मिल की सच कहूं, तो इस पूरी कहानी को कहते कहते, मेरे रॉंगते ख शायर बहुत लोग नहीं ज rijानते हैं, इस नानी, जिनके बारे में लोग बहुत कम जानते हैं, जिन्नों ने अपनी प्राणों की आहूती दे दी, अपनी पूरी जिंदगी तबाह कर दी, हमारे देश की आजादी के लिए, वो कहानी मैं आप सब के सामने लाओं, अगर ये पहुँचानी हूँ या कोई ऐसी कहानी कोई ऐसी किरान्तिकारी की बास जिसके बारे मेन शार्थ हमें मालूम ना हो वो हमें बताना हो तो please comment box में comment ज़रूर करें और हमें बताए मेरे मित्र मेरे दर्शक मेरे दोस्ट जो अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो फ्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल का बटन जरूर दबाएए इससे हमारा हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचेगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जै